अरे मैं हूँ चोरो का बाप तेरी बातों में आ जाओंगा यही सोच रहा था ना तू इसलिए आगे भेजके मैं खुद पीछे आया अब समझा ना तू मेरी बात वो बाग में मैदा रख कर गया है ऐसा ही कुछ होने वाला है मुझे पता था इसलिए वहां मैदा का बैग रखे इस पैक को वहां से ले आया मैं ओई तुझे मैं नहीं मारूंगा मेरे भाई के हाथों मरोंगा भाई भाई अ पाइब मेरा मेरा मु खुलेगाने की बहुत कोशिश की उन्होंने लेकिन मैं कुछ नहीं बुला भाई उन्होंने पुझे शूट कर दिया बहुत दर्द हो रहा भाई भाई बचलो भचलो बचलो भाई बाइब कर फा कर कर फाए बायильно बाइबासकार! बाइबाइबान! बाइबाइबान! खॉँ यहाँ ते हुआ हरुँ गजे से भॉेटोंॹ लदर लगवार फ갔 정확त जई हियों 辞ींत पहरा जब थुप cow उन हुआ दुआ हुआ हुआ दुआ हुआ हुआ है आप पर प्तिज सेयारे हो! न दो जित तेLC! खुझे प्तिव में! यह जो 54 झाटर्श ऴैंस! प्तिक हो प्तिक! यह जो झाurst हाइ! है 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 पेर दोखों के का क्या करूं आ काम हो जाए है पाद्च को का दूना ए बैंगलोर का डिल का इसी तरह हो करनाटक को अपनी मुठ्ठी में रखकर ये राज करता है भाई इतने माल में हमारा माल कौन सा है जरा पहचान कर बताओ तो ये बाद दीना ट्रग बिजनस को अपनी जान समझता है उसके बीच में कोई आये तो वो उसकी जान ही ले लेता है अब ये फोन कॉल की इस कहानी की शुरुवात है हलो भाई हमारे ही लाकी में आकर हमारे पांच खोके लेकर कोई बाद गया भाई क्या और अपने दो आद्मियों में से एक को मा डाला भाई और एक जख्मी पढ़ा है भाई हुआ हुआ है कितने लोग आए थे कितने लोग आए थे एक ही था कैसे मारा कोली चलाई थी क्या आतों से ही मारा वो दिखने में कैसा था दाड़ी बूरी आंखे क्या हुआ था कि पूरे पांच करोड का माल है कितने का चाहिए तुम्हें कितने का चाहिए तुम्हें थे 500 रुपे का श्रुपे का साथ में दस पांच रुपे का भी ले कर जाना इसको दास साफ करने मेंवाला मन्यन समझ रखा है क्या यह कोकीन है कोकीन इसे अफ़गानिस्तान में सुखा कर पाउडर बना कर लोगों के हाथ से बचा कर पाकिस्तान का बौदर क्रोस करके वहां के कैप्टेन कर दो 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 कर झालोन के बार ठावी। He's a terror, he's a power, he's a dingo, SILO! SILO! खुन से लटपत लोगों को देखकर मैसूर की लोगों के दिलों में डर सा बैट गया है. ये किसने किया और क्यों किया इसका जवाब पुलिस के पास भी नहीं है. इसके बारे में इस एरिया के DCP प्रभाकरजी से बात करते हैं. इस बारे में सुनते ही, तीन घंटे में हम आ गए, खुन किसने भी किया हो, उसे हम मैसूर से बाहर जाने नहीं देए, हां, सुनतो, अरे अगर डेट बोड़े खुझ चल कर जाये तो अब तक राजनगर पहुंच ही जाती, मैसूर के बाहर नहीं जाने देंगे, पुलिस वाले भी कैसे, कार्दिक बेटा, एक कार्दिक, आज कल के लड़कों को इंट्रस्ट कॉक्टेल में है, कॉफी और चाय में रही है, इस बार दशेहरे में हम होली खेल रहे हैं, ये उसे पता नहीं है, इस बात का फाइदा उठा ये लोग यहां, ये भगवान, मुझे बचा रहे, कभी आ जातो तो कभी वाँ, बगवान, क्या तरू मैं, क्या तरू मैं, मित्रत रोही, मुझे मारने की कोशिश की, मैं उसे मारने के बजाए, मुझे ही, आटो के सामने धक्का दे दिया, साले, जब नाका बंदी होती है, तो हॉस्पिटल में कोई नहीं आता, इसलिए मार को बाथ्रूम के छज्चे पर सेफ़ी रख दिया है, यूर सो अक्टिव मैं, रेडी हो जा, रेडी होने के लिए रेडी मेट सूट रुखे हो है, क्या, वैसे जाएंगे कैसे, स्टाइलो, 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 स दो हफ्ते में तुम्हारी बहन की शादी हो जाएगी फिर अमारा भी नंबर है कहां चले हनीमून पर मुनात यह नदी हील से कांसलर की बीवी बड़ी सुन्दर है संसकारी है ऐसा तेरे पापा मुझे बोल रहे थे शायद कांसलर को पता चल गया होगा अरे मा इतना सब मेरे बाप के बत की नहीं है तु सुन्दर है तुम्हें नहीं बोल पाए तो कॉंसलर की बीबी को क्या बोलेगा बापने मिलता हूं मां ओके आप पिक्र मत कीजा आटी पता नहीं मेरे पती को क्या क्या करेंगे लेकिन वोगा भी करे अब शकल ठीक रहनीट आप ढ़ा मां जाओ ना बहारा आप बोलो ना बहार दे क्यों में टे सकता अंत बोलाना आप प्ले प्लीज ले यह आप हुआ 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 है बिना मतलब के उच्छाल मत तू अल्रेडी पुलिस में ट्राई कर रहा है पुलिस के काम में टांग अड़ाएगा तो क्रिमिनल केस बन जाएगा तेरा फ्यूचर खराब होजागा आउट पापा ये सब क्या है वहां क्या पूछता है वहां आउट गोइंग कॉल बंद हो गई है मैं बोलता हूं तेरे बाप ने मुझसे दसलाग ब्याज पर लिये थे या तो अभी मुल दे दो वरना उसका ब्याज तो दे दो अगर वो भी नहीं हो रहा तो उसके पीछे कारण क्या है वह तो कम से कम सही बताना चाहिए यह क्या क्या करण बताता है इस महीने फोन किया तो बोलता है कि भाई की बेटी का अबॉर्शन हुआ है चल ठीक है का दूसरे महीने फोन किया तो बोलता है बच्चे की तितिये कोई भी अबॉर्शन हुए बच्चे की तिति मानाता है क वो छो, फोन करो, तो ये लेडिस की आवाज में नोटी चेबल बोलता है, सुलगी की नहीं कै मेरी, भाईया वो मेरे गहने तो, गहनों के लिए बीवी के साथ चिपका रहा, कल किसी पडोसी की बीवी के साथ सोईगा क्या, लेकिन भाईया सुने लाए कोई पडोसन है ही नही पापा, तुमारे रिष्टेदार में किसी को जिन्दा नहीं छुड़ा, तरी मा को एड्स हुआ बता कर पैसा ले गया, तुझे भी कैंसर है बोला, कैंसर, क्यों पापा ये सब क्यों बोला, अगर ऐसा नहीं बोलता तो ये कमीने उधार कहा से लेए, अगर पता होता कि पै पैसा दे और ले जा एक माईने का टाइम देता हूं बात, पापा मुझे आज पता चल रहा है कि तुमारे ये बेटी भी है, एए सुन्णा, एए गंगोत्री, एए गंगोत्री, एए गंगोत्री, एए गंगोत्री, एए इसको पैदा करने में छे साल लग गया तुझे ना मेरी कैपेसिटी तो एक और कैसे पता ने किस नागिन की आउलाद है ये सपोली ऐसा कोई भी साप नहीं है जिसे तु नहीं जानती फिर ऐसी बात क्यों कर रही हो चले दरा बिटी बोल बोल हां अंटी मेरी दीदी की शादी में बस एक ही महीना है ना इसलिए मेरे पापा स ले जाओ ऐसा मैंने ही पापा को कहा था अरे मैसूर से सोना लाये थे ना फिर बैंगलूर में उत्रे इसके पापा ने कहा मुझे थोड़ा काम है तू लेके जा मैं सोना लेके जा ही रहा था कि वो वो कमीना मुझे पकड़ लिया फिर सोना चिल लिया और एक पेपर पर सोना लेकर जा है ना बेटी पापा दस मिनिट नहाते हो तो आधा घंटा रेस्ट करते हो आप किस हिसाब से अंकल को सिक्रेटी देने चले गए थे पापा अरे वो अच्छा आदमी नहीं है ना रे जब वो तीन महीने का था तो उसकी मा ने उसे दूद दिया तो उसने मा को का ցस डोनों करेच चलेगरों मेरा मेरे कानों को फिर बोली हुई भाषा समझ में आती है बोलना यह सच है मेरे दोस्त बाप सॉना मैं। अब सभी किसे संजाहू two-lich कि इष ए तीरी बैटी मेरी बेटी जैसी है मेरी बेटी का सोना अपना सोना समझ कर कर जा चुका आया तु अरे मैं किस हालत में था पूछ मेरे बेटे से बाप बेटे दोनों मिलकर ये कारणामा किये क्यों भाई तेरी प्रॉब्लम सोल्व हो गई ना तु पागल की तरह कुछ भी मत सोच तु खुद को बुद्धिमान समझता है अरे मेरे गर्दन पर छूरा रहा था अगर मारेगा क्या अरे नहीं रहे तो क्या गुंडों से पिटवाएगा मुझे तेरे लिए गुंडे बुलाओंगा औरे खुद दूंगा एक कान के लिए तु जू नहीं सकता जब मैं छे साल का था तब इसे मैंने ब्लैक पेल्ट की ट्रेनिंग लिए औरे काले दागे को बेट अंकल तुने मुझे धक्का दिया अंकल मैंने मारा नहीं बस अलग किया आप ही गिर गए शिर्फ छूने से गिर जाऊंगा मारने की धमकी दे रहा था ना इंडिरेक्टली मारा तुने मुझे नहीं अंकल मैं तो अज से तेरा और मेरा संबंद खतम जलो पापा मुझे फोन करना बैलेंस नहीं है मैं मिस्कॉल दूगा फोन करना मैं रिचार्ज करा दूगा तरी टांगे तोर दूगा इज़त से बोल रहा हूं मेरा सोना देगा कि न अगर इसको कुछ बोलूगा तो यह हफ्ते बर बात नहीं करेगी अरे इसे रोटी नहीं डबल रोटी पसंद है तो खिलाएगी क्या अरे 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 आप भी ना सबहे सुबहे शुरू हो जाते हैं लगता है सब मिलकर मुझे पागल कर देंगे अंकल अंकल अरे यार चले ग और यारो क्यों रहिए क्या हुआ कारती ऐसे बेटी कुछ भी खाले उल्टी नहीं करेंगी और तू बोलती ही प्रेग्णनट है लड़का को क्या बोलेंगे हम कि इस कारियक्रम का प्रेडूसर भी रही है यह है यह है यह है यह है पैंट जब बार बार ऊपर कर रहा था तभी मैं समझ गया था सर यार, भॉझ मिस्टेक हो गया, ना ना एकदम करेट किया है, इसमें कोई Note rendi, मैं nín करता लाए, भगवानरी गलती करते हैं, अरे हमारे देश के 120 20 करोर जंता को भगवान नहीं दिया रहे तू अपने मेराती तो भगवान देता क्या सुनो तो इन्हें कुछ मत बोलो यह ना बच्चे की तरह है शादी से पहले इसको प्लेगनेंट कर दिया तो देखो इस पाइडर मैं की तरह बना रखा है तुम क्या करोगी मुझे पता न इस खुशी के मौके पे एक एक पैग हो जाए भाग यहां से दिमाग का दही कर रखा है क्वाटर की जगा नाइंटी मारे गए तुम कोई इज़त नहीं है तेरी क्या यहां बार-बार आना और थोड़ा-थोड़ा लेकर जाना एक ही बार में सारा माल लेकर जाकर बेच देते हैं ना एक बार सही टाइम आने दे फिर हम लोग गाय भुचाए क्या सोच है तेरी MS दूनी को भी पीछे छोड़ दिया पापरे भगवान भाई लगते हैं पुलिस को सब पता चल गया है चल यहां संकलते हैं चल नेरे बात पान गदा गएका चल उधर जा एक तो इस तरह देख अरे वहां डून वहां सर क्या हुआ है यहां किसी ने दो लड़कियों का रेप करके फेंक दिया है बस दूही ना नहीं तो सब्सक्राइब करेंगा को चक्कल है मैंने सोचा ज्यादा इंफोर्मेशन होगी इसलिए पूछा है उधर देख रेप कि अधना इफैर देख अरे कुक भोक रहा है डाज जाल आज आज आजा जाए यह कुद्धा हमारे राज को देगा चलो भाई आसकटला दें आज चाहिए नरी बात सुना बाई जो भाई सुनो भाई सुनो कि कि अधिक निकालो निकालो कुछ कि वो सकता बैग में किसी ने सर काट कर तो नहीं डाल दिया इसमें जा रहा हूं भाई तो में रहना है तो रहो यहां पर है चप-चप कड़ा रहे हैं अंकल यह आपका बैग है उस दिन आपके हाथ में देखा था है तो फूली भी यहीं होंगे पकड़ो इंको अपारे तुम्हों नहीं बता दो नहीं तो थाने ले जाकर वो हाल करूंगा कि ना नहीं आदा जाएगी सर प्लीज प्लीज सर हमने कुछ निकालो इन्हें थाने ले लेकिन तुम्हारे सॉक्स से क्या बद्भू मारी है अटे इसको एक तो शूस पाहिं के मार नहीं तो सॉक्स में सेंट लगा के मार बद तरी तो मुझे हुकुम देता है और भापरे ना बहुत तेर से सुसुल लगे हुए है अर्जिंट है थोड़ा लेचलो ना सर ठीक है सर सर थोड़ा पानी पीना था जा जाके पीले मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा है थोड़ा सार दे दो कितना हां एक लाता हूं लाता हूं वैसे हमारे लिए बी इंतिजाम करना मत बूलना कंप्लेंट लिखी क्या लिख रहा हूं सर बैग में क्या है पता चल जाए तो मैं ठीक से लिख पाऊंगा सर इससे पूछ कर कंप्लेंट लिख रहा है आप ही ने तो कहा था सर अब वह तो मैंने ऐसे ही बोल दिया होगा आज के बाद जो भी करना हो मुझसे तीन बार लगा कर जिनकी बरबाद कर दूँगा आए इतनी उमर हो गई फिर भी इतना मेंटेन आज कल काम कैसा चल रहा है सब ठीक है सर क्या बात है क्या रे अकेला आया है क्या है नहीं तेरी पूरानी गल्फरेंड को भी साथ लेकर आया हूं बेजू क्या हम खुद लडु बेचते हैं हमें बुंदी बेचने आया है क्या रहा है यह एक ही पेकट लाया है बैका है हमारे यहां शादी से पहले सिर्फ लड़की की तस्वीर दिखाते हैं पहले रेट बता अखिल करनाट का हलकट संग का कारे करता है ना तू हाँ उस हलकट संग का देक्स तू ही है ना कल तक तो यह बच्ची थी इसे भी मस्ता आइटम बना दिया सब लोगों को मैं उठाता हूँ लेकिन तुझे सुलाना ही अच्छा लगता है हमार पास सुने का टाइम नहीं और तेरा सोने सो गटायम नहीं और तेरे पास उठने का टाइम नहीं लाइट बढ करादी 7 जरा मस दीखिएगा ना क्या बात है मसा गया अरे ये कौन है दिख तो मेरे जैसा रहा हाँ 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 बहुत लोग बिस्तर परंग जमाते हैं तू कुर्सी परंग जमाता है होई मैं तुझे छोड़ूगा नहीं ये लो डीविडी और ये वी सीडी और ये पैन प्राहे माल माल आधे गंटे में पैग नहीं दिया तो समझ लेना तू हाँ पता है नहीं दिया तो ट्विटर फेस्बूक वाटसअब सभी जगे पे डाल दोगे तुम कौन हो भाई तुम किंग हो मैं सर आपके पुलिस ट्रेनिंग में कौनसी ट्रेनिंग दिया है ये वाली शुटिंग की ट्रेनिंग एक्चुली मैं बहुत ही भला आदमी हूँ पहले मांगते तो भी में दे देता ये बैक वह सब चोड़कर वीडियो वेगरा निकलने की क्या जरूरत थी ये बैक की बाद बाहर नहीं आए तो वीडियो की बाद भी बाहर नहीं आएगी समझा जो भी है निकाल दें जो भी था वो सब तो निकाल लिये अब और क्या निकालों सो स्वीट जिंदगी की लगी पड़ी है और ये उड़ाय जा रहा है अरे मैं तो उड़ा रहा हूं तू तो गिरा पड़ाय उड़ जा यह सब teak करके तो बेटि को करना चाहिए वहीं बेटा होथा यह किया तो है पान की दुकान में सोौब nov इक उधारी नहीं देखे और मुझे पान सौर रुपा क्या थाए नजा ने किस मुहुरत पर इसे पैदा किया था मैंने मोटी मोटी मत कहिए मुझे इतरा इतरा वो पडोस के रमेश का बेटा है ना अपने बाप के पंदरा लाग का करजा एक जटके में चुका दिया उसको कहते हैं बेटा ये जानकर मैं गेट के पीछे जाकर इतना रोया इतना रोया कि पुझो उत्रा ही नहीं जी माजे ने सिर्फ एक नहीं दो-दो साड़ी जो इंस्टाल्मेंट में ली थी उसके भी पैसरी आया ये हाँ इधर वो पड़ोसी के बेटे ने कोई उधार नहीं किया था उसके बाप ने जटके में उसका सारा कर्जा चुका दिया ये सुनकर उस पेड़ के पीछे जाकर उसने माधा पटक पटक कर उसने बहुत रोया मा इतना ही नहीं रहे उसने तो अपनी बीवी को एक किछन सेट दिलवाया वो भी हूम सेंटर से मा एल शेप इस्टोर फ्री में भी मिला उन्हें ये जैसे बाप उमीद करता है बेटे से वैसे बेटा उमीद करता है बाप से बाप बेटे का करजदा चुका दे तो उसमें बुरी बात क्या है क्या रे मैं तुझे आगे बढ़ाना चाता हूं तू मुझे ऊपर भेजना चाता है देखो पापा पशपन में सब गोद में उठाते हैं तो बड़े होने के बाद क्यों नहीं क्यों नहीं मैं भी तुझे दूद पिलाऊंगा अले अले मेले कालतिक कार्टिक मैंने पैसे नहीं दिये तो शादी रुक जाएगी बेटा ऐसा आप शेगुन मुझे नहीं चाहिए वो मेरा चड़ी दोस्त है साधू उसके ओफिस में तेरे लिए काम है तू आज ज्वाइन करेगा ना तो वह आज ही दस लाख दे देगा बेटा बात में सेलरी में जब तुझे एसाई का काम मिल जाएगा तो तुम वह काम छोड़ देना अभी तो काम कर ले बेटा प्लीज चीटियों के बिल में हाट डाले को किसने बोला था अगर चीटी होती ला तो शक्कर डालकर उसे भगा देता अगर ये तो टंक मारने वाले बिच्चु हैं काट ख अगर तो एसाई की नोकरी मैं तुम्हें सब क्यों बता रहा हूं अगया है सर रिजल्ट कब तक आएगा कल आ सकता है या परसों आ सकता है टीन महेने बाद कर ना चर रहे हुआ हाहा सकता मैं अ कुछन रहे हैं ह bloody bar मेरी पापा जबरदस्ती मेरी सगाई करवा रहे हैं नहीं हो सकता बोल दे अपने पापा को मैं अभी कुछ नहीं बोल पाऊंगी तुम नहीं आओगे तो आज मेरी सगाई हो जाएगी ठीक है मैं आता हूं हाँ ओके बाई जल्दी आना चलता हूं यहारे कार्थी क्या हुआ और ऐसा हुआ रम्या रम्या मैं जिसके बारे में बोल रहा था ना वो यही है लगता है इसका फोर्स बड़ा अच्छा है कोई फोर्स वोर्स नहीं है वोन किया और पांच मिनट के अंदर यहां आ गया समझ लोग कितना निकम्मा है निठल्ले की तरह घूमते रहता है अंकल कैसी बात कर रहे अभी तो ऐसाई का टेश्च दे कर आ रहा हूं बस अब रिजल्ट आहीं जाएगा और बहुत देखे हैं तू जब भी मिलता है रिजल्ट आ जाएगा आजाएगा करते रहता है यह पुश देख भाई, रम्या से तीन साल से प्यार करता हूँ. कोई बात नहीं, गुरू. अंकल जब पांच साल बोले थे, तो भी हां की थी. तीन साल तो बिल्कुल चलेगा. भाई, मेरी बास समझ मुझे सचादी कर रही है, बास. क्या रहे, तो यहां जगडा करने आया है, तेरे बाप की वज़े से अब तक मेरी बेटी की शादी नहीं हुई, अब मैं उसकी शादी इसके साथ करवाऊंगा, यह कोई और नहीं है, मेरी बेहन का बती जाए, दसलाक रुपय दे रहा है, एक रुपया भी मेरा खर्ष नहीं ह हो रहा है, मेरी बेटी रम्या की शादी मैं इससे ही कराऊंगा, तु देख लेना, छोड़िये अंकल, हम बात कर रहा है न, बॉस, मैं एक सॉफ्ट्वेर इंजिनियर हूँ, हर बाप अपनी बेटी को बेश्ट दुलहा देना चाहता है भाई, यही बात तो मैं कहना चाहता है, पर SI को, SI के लिए एक सेपरेट जीप, टोर खोलने के लिए दो कांस्टेबिल मिलते हैं, हम खुच जाकर चोर चकों को अपनी जान की बाजी लगा कर पकड़ते हैं, आज कल सबसे ज़्यादा कंप्लेंड तो इन सॉफ्ट्वेर वालों के ही आ रहे हैं, हस्बंड ने व पापा, दस लाक रुपए बहुत बड़ी रकम होती है, जल्दी कोई कैसे लाएगा, थोड़ा टाइम तो दीजे ना पापा, ठीक है, मैं मानता हूँ मेरी गलती है, देखो, बीस दीन में मैं इन्विटेशन कार्ट चपवाऊंगा, उसमें दुले का नाम नहीं ओक आँगा, नहीं तो, यह टो है यह liti, ओके, 10 लाक देने के बाद बाद करूँगा, okay हुआ है अपा अपत्हों है थोड़ा सब्सक्राइब है क्या कर नहीं हो तो तेरा बाप आकर चलाता है बहस करता है मेरे बाप ने तुछ से बहस किया होगा मैं होता तो फोड़ दूगा बोलता है तेरे बाप साल हो गए किराया नहीं दिया इसने अगर किराया मंगने जाओ तो कहानि यहीं किने कहानिया सुनते हैं पैल तो नहीं सुनता औरर्मतर भूं मोनें आपके गंचे पहले टपीदी आजोगी विर major कारा ने छल्ब कपड़ा लाइड को पाइड यह जाब अभिलेकफ ए टुझे लाने में काम ज़्वा लेंगे रूस्या ओहां बहुत आई साड़ी वाली बेटा चाहिए कि साड़ी चाहिए तुम ठीक हो न बेटा पापा इतनी परिशानिया है आपने पहले क्यों नहीं बताया कैसे बता था पहले पेंशन से सम महने जो जाता था और अब महंगाई इतनी बढ़ गई है कि खर चलाना मुश्किल हो गया है इसलिए प्याज नहीं दे पाया बेटा मेरा वो दोस्ट इसी शेखर है ना उसने बोला है वो मुझे सिक्रेटी की नौकरी दिला देगा तो चिंता मत कर बेटा जा आराम कर नहीं पापा मैं नौकरी पर जाओंगा वो कॉर्पोरेशन आफिस में आपने किसी फ्रेंड्स को बोला था ना उन्हें बोल दो मैं चाहूंगा कर दिया पेटा कवाल अरे जैसे तरजी बराबर कपड़े काटता है ठीक तूने भी उससे वैसे ही काटना अगर ज्यादा इदर उदर करता ना तो वाट लग जाती वाट क्या सही टाइमिंग थी तेरी क्या डायलोग मारी थी कहानी कान सुनता है मैं तो आज तेरा फैन हो गया सुहाग रात में कोई शर्माना सिखाता है क्या वो तो नाच्र ने आता है अरे बाप रहे इस उमर में भी कयामा डारी हो तो भी तो लगता है कितना सीरियल देखती है तेरा सीरियल पहले बंद करना होगा मैंने रते रते अपने जीवन में जो नहीं देखा है वो भी देख लिया ऐसा बोलके तुम मार डालती हो मेरे बेटे का दिमाग कंफ्यूज अगर कोई ओवरेक्टिंग करें तो दूसरे को चुप रहना चाहिए ना अगर माई इमोशनल ड्रामा और रोना धोना शुरू करेगी तो तुम्हें ड़मी का काम करना पड़ेगा अगर कैब्रे चल रहा हो तो डांस करना चाहिए ना मुझे रात को सुला कर तू यह सब द भाई अब तू यहां क्या करने आगे है भाई यह पांच करोन का माल है कुछ तो करना तू जाना यहां से और जाते जाते मेरे कोर्टर और स्नेक्स के पैसे भी दे कर जाना मैं एक करोन दूगा तुझे अरे गाना कि जा तू यहां से क्या यार संडास पर पड़े रुपए तो तो उठा लेता है और तू करोणों के समान को लेने से माना कर रहा है क्यों भाई तुझे हुआ क्या है वो बैग वाला लड़का था ना मुझे बताया बिना मेरी ब्लू फिलिम बना डाली उसने मार्केट में कोई नया एमे में साता है तो दिल धड़कने लगता है वो सब छोड़ो कल न्यूज चैनल पर साड़े साथ बज़े देखा बार बार आ रहा था कि रक्षा की रूम में बना दरिंदा उस ओफिसर का चेरा नहीं दिखा रहे थे इसलिए मैंने फिर से री टेलिक आज देखा लगता है कैसेट चेंज हो गई है कोई फोटो है क्या उसकी हां है न भाई एक बार ऐसे ही मैंने उसकी फोटो निकाल दी थी यह देखो हमारा आदमी तो नहीं लगता है कोई नया लग रहा है कौन हो सकता है उसे वाइरल फिवर हो गया वो तो वाइरल दिखता है पर आप नग्माद करताए का है वह नहीं आप आया इसलिए इसे बहटव पहुत्य काम करता है हो गया क्या बाई हो मिनिस्टर की सिक्यूरिटी को भी अपनी मुठ्टी में कर लिया है न वाई हो सुन सुरेश जगा ढूड़ने से पहले ही माल कहा रखना है सोच लेता हूँ होए क्या बाद है बाई बच्चा प्लान करने से पहले मैं पें स्कूल में है विजनाय सोच लेते हो हगा है येलो, उमर के साथ साथ खाना बनाना भी भूल गई है, ये क्या है, ये इडली है, जैसे खुद इतना खुल गई है न, वैसे इडली भी फुलाया कर, अच्छा है, खाली जी, ये अच्छा है, येस, सिंगल मिस्ट कॉल, युनिवर्सल लवर कोड, मुझे ही पता नहीं है, कस्टमर केर वाले सिर्फ लेडीज को फोन करते हैं, इस उमर में भी शक कर रहा है, इस उमर में किसी को उपर शक करना गुणा है, गया है, भगवाल पूपा सत्या गया है, पापा ऐसे क्यों बिहेव कर रहे हैं, मतलब मैं तुमनें उनकों पागल लगता हूँ, तीटी, त अगर पापा हो तो धीरे से बोलना ऐसा बोला हाट पेशन है सुन दिया तर अमर जाएंगे ऐसे भी बोला चुक्त मेरे चॉकलेट लेकर आणा कुछ भी बुलती है अगला हालो जान जान बहुत महेंगी है तू नहीं खरित पाएगा है हालो भाई मैं बस रास्ते पारी खड़ा हूं आ रहा है ना तू चेक रेड़ी है 25 लाग का आ कर देता हूं इसी एरिया में पोस्टिंग भरे हैं अगर तू मजनू है तो मैं तेरी लेला का बाप हूं तू जो पढ़ाई कर रहा है ना मैंने उसमें डिगरी ली है आज तो तो तेरे पास मोबाईल है लेकिन हमारे जमाने में कुछ नहीं होता था मैं जब हाथ गाड़ी लेकर एरिये में घुमता था ना तो मेरी एक आवाज सुनकर एरिये की सारी लड़कियां मेरे पीछे भागती थी बस इतना ही नहीं अगर एक पत्सर मारू तो नदी किनारे और दो पत्सर मारू तो गार्डन में मिलने आती थी समझा तू ए मजनू एक और बात सुन ले हमारे गाउं में कोई भी लड़की जवान हो खिला रहा है है सुले अगर तुझे वही चाहिए तो घर से निकल जा वापस मत आना और अगर तुझे बाप चाहिए तो अंदर जा अभी फैसला कर कौन चाहिए मैं या वो दीदी पापा देखा न मैं ऐसी फैसले का इंतजार कर रहा था मजनू आगे जाकर आर्ट्स की दुकान है अपने बाइक के पीछे प्रेम अधूरा रह गया ऐसा स्टीकर चिपको आ ले जा और उसके साथ ही राशन की दुकान है वहाँ पर रस्ती मिलती है उसे गले में बांद के लटक जा सारा खेल खतम हो जाएगा जा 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 रोम इसे हैं अगा देखा ना सीधा हो गया पापा बार उसका दिल क्यों दुखाते हैं और नहीं तो क्या करूं मैं उसके साथ हनीमून पर भेज़दू इसे आप से बात करना बेकार है तो यह बेकार की बात करती है जान चुटी बला से यह क्या है आम आदमी पार्टी में भरती हो गई क्या नहीं जी आपको अस्पटाल भरती करने का सोच रही है तुम्हारे एक इसारे पर करें तो भी कॉमेडियन की तरह लगते हैं कि मैं तो डर रही थी के कई मुझे हसीन आजाए मैं जाकर आती हूं में सब एड़िस कर लूँगी तुम समल कर आप कार्टिक नहीं पार्खले में हात पकड़कर बैठने वाली से ज़्यारा पब्लिक में प्यार का इजहार करने वाली लडगिया मुझे ज्यादा पसंद है, मुझे भी पसंद है मैं भी एक ऐसी लड़के से शादी करना चाहूंगी जो कि सब की मर्जी से मुझे अपनाए लेकिन तुम्हारा बाप प्लेबॉय है उसने खुद मान लिया है तुम क्यों नहीं मानती हो अब ये सब बातें करने से कोई फाइदा नहीं होने वाला है कार्टिक मैं चाहती हूं कि ये शादी पापा की मर्जी से हो अब बैठो तेरा बाप डिसेंट है डिसेंट है वोती थी ना नादी के किनारे ना जाने क्या क्या कांड कियें उसने हिस्ट्री में वक्वास बंद करो तुम है कुछ о है कि हलो व्य किटने रिचाज कराूं आरे पच्यास रुपए का रिचार्ज करा दो पचास रुपए का रिचार्ज करुश कर दो आंटी हॉ गरहाँ अरही पीचे क्यो हारे पुझाए माई माई प्र स्क्राइण अर्थ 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 पर यह जो बाइक का यह और वह का है मर जाऊंगा पर नहीं बताऊंगा इसका मोबाइल निकालो हाँ बोलो तेरा भाई मेरे पास है वो गर चाहिए तो बैग ला कर दें वरना उसकी खोपड़ी भेजनी पड़ेगी समझा मजा आया बहुत ही रोमांटिक सीन था अरे मार क्यों रहा हो यह तो बता दो तुझे बताए बिना यहां कुछ नहीं होता एक घंटे में मुझे मेरा भाई चाहिए वरना मैं नहीं तो मैं तेरी सीटी आउट कर दूंगा है बाई एक बात तो बता मैं क्या कोई स्कूल का ड्रम हूँ जो तू हफते में आता है और बजा कर जाता है हवालात में चोरों को पकड़ पकड़ कर भरूंगा सोचा था लेकिन यह यह क्या है सर इसे तु ठीक से फाड़कर ट्वालेट में रख दे बैंगलोर में पानी की किलत है तो लोग अपना पिछवाड़ा पहुचा करेंगे कम से कम एक हजार लोगों के काम निचे रख दूबारा चुना मत आप तु इसे चुएगा अगर तु सच्चा नोकर है तो इसे उठा नहीं तो इसे उठा यह सच्चा नोकर नहीं है नहीं हूं आप क्या करना क्यों रहे बड़ा उचल रहा है तु एक कम्प्यूटर लैप्टॉप के जमाने में पुरानी आप कर रहा है तु आए जा त्यार करे लाता हूं जा रहे ऐ पहां जा रहा है पार ढूंगा तु मुझे रेक ली आली दे रहा था है सुन्ले काम के समय में फॉन पर बात करने वादे को मुह बद कर मैंने जो बोला हो मेरे जैसे सीनियर ओफिसर के लिए तेरे जैसे सी ग्रेड इंपलाई के लिए चला हाट डाल हाट डाल बोला ना है फोन उपर वाली जैब में है अंकर स्पीकर अंकर ऐसे बात कर हाँ बेबी कहा हो तू अच्छी तरह से साफ करा लेना और तुम्हारे होटो पर वो जो लंबे-लंबे दो बाल हुगा है ना उसे भी साफ करा लेना अरो जो लास्ट टाइम तुमने पपईया पेशल कराया था ना उसमें खुश्बू थोड़ा कम थी देखना कहीं उसने अकोब बर से खीरा रखकर पपईया खा तो नहीं लिया तो ठीक है लेकिन आज पंद्रा हजार उपए नहीं लाए तो खाना नहीं मिलेगा समझे सब्सक्राइब मेरे खाल ले ना बस खाने की तो पात है न छोड़िए तु बैचलर है रहे खाना का मतलब तुझे भी समझ में नहीं आएगा खाना का मतलब है वात में खेलने वाला गेंग यह सब होटल में नहीं मिलता देगा क्या सब सर देख भाई होम पिक्चर ही ठीक से नहीं चलती बाहर जाकर क्या कर रहा है बोल सर आपकी स्माइल आपकी आंके देख के कोई भी पड़ जाएगी सर खुले दर्वाजे के अंदर जा नहीं पा रहा हूं मैं बंद दर्वाजे को ठोक कर नॉक करके कहा जाओ बोल यह सब मेरे से नहीं होगा जा मैंने जो काम दिया होका जले मेरा बोलना तुझे ओवर स्टाइल लग रहा है ना नहीं सर अब लगना भी नहीं चाहिए चल मेरे साथ तेरे पापा को खड़ी कर देता है यहीं रूप कमाई हो सकती है रूप क्या है कौन है इस बिल्दिंग का ओनर कौन है कोई जवाब क्यों नहीं देता मैं हूं सर कौन है तू तो नौकर लग रहा है तू कुद को क्या समझता है गौवर्मेंट ने तुझे दो फ्लोर की परमीशन देती और किससे बात कर रहा पता है तेरे बच्चे उपर से धार मारेंगे तो इस गली से घुजदने मारें लोग बारी शार रही है ऐसा सोटकर भांगे जैसी भी बुला बड़ा जैसी भी चार फ्लोट तुरवा दो सर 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 जैसी भी करेंसर चलो बाद में देखते हैं आज फोन मत उठा पोला ना काम के समय में फोन उठाने वाला लोफर लफंजा होता है यह रूल्स तुम्हारे जैसे आम आदमी के लिए लोगों के लिए नहीं है हालो कौन है भाई पागल कौन हो तुम मैं मैं मैंनेजर बोल रहा हूं मैं मैं बॉद मॉर्निंग फूर नूँड और आप्रणूं सर मैं बिल्दिंग के काम चाहिए था सर चाहिए सर अब मैं करति को फोन दे रहा हूं सब्सक्राइब बगवान मेरा सपना है वो सच बोल रहा है ना मा कसम आज सुवश वश रिजल्ट आया है कितनी बार फून कि तुझे तुने उठाया यहीं? तुझे पता नहीं मैं कितना परेशान हो रहा था. तेरे बाब को फोन लगाया, उन से तेरे मैनेजर का नंबर लेकर तुझे फोन किया. अब देख ले. मेरे बास के फोन पर फोन क्यों किया? मेरे बास बहुत ही स्ट्रिक्ट है तो सच मान गया कितना बड़ा इडियट है भाई तेरा बाप बोल रहा था भालू सफारी में कैसा दिखेगा वैसा है तेरा मेनेजर और उसके तो बच्चे है नहीं इसलिए बच्चों पर जुल्म करता है ऐसे बोल रहे थे तेरे पापा थ पुला ध्यान से रहे ना ठीक है हां एए तेरा परिवार मेरा बैक्राउंड जाने बगएर मेरा पावर जाने बगएर तू और तेरा वह पागल दोस्त मेरा मजा कुड़ा रहे और तुझे कल ही डिसमिस करवाकर आई-एस ओफिसर को बोलकर तेरे कंप्लेंट करूंगा दे करना तूर्ट करते हैं तू क्या कम्प्लेंट करेंगा मैने अल्रडी हुआ है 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 यह हमारा ही माल है जा कर देखो कि वो कहा है मर जाऊंगा लेकिन नहीं बदाऊंगा इसके जान ले लो हम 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 आज हाँ हम आज है हुआ हंट हाँ है अगर तुमुझे पहले बता देता कि यहां पर है तो तेरी पिचाई नहीं होती न यह वहां भी नहीं है यहां भी नहीं है के गर में मिनिस्टर कौनसा इना बणना ऑन बर उंकर के पीछे वाली जगह में हैै है हो हो अ यह जाख्जु में है करेका अधरी Ele крас Š अकरीकरीकरीकरीकरीकरीषी करेकरी के करेकरी गिरी मुझे बहुत खुशी है यार क्या हो तुझे खुशी नहीं हो रही क्या हाँ खुशी तो है पर पर क्या पर कुछ नहीं भाई तुझे अगर पोस्टिंग चाहिए तो पच्छिस लाख रुपे देने होंगे अरे गिरी क्या बोल रहा है तू किसने मांग रहा पैसा उन्होंने तू परिशान मत हो ना देख भाई गिरी लड्डू मिलेगा सोच कर रोटी छोड़के आया हूं मैं भाई कुछ भी नहीं सुन रहे है वो लोग 25 लाग देने ही पड़ेंगे पहले मिलवा बाद में देखें वहां टूिंस बताया है अब उन दोनों बच्चों का भाविष्य तुमारे हाथ में है अधारे यहां हमारी खुद पटी पड़ी है तू जाना भाई यहां से अधारे कार्थिक वो तेरा साडू भाई है चुपकर चुपकर अधारे कैसे भी करके अगर कार्थिक को बुला और दोनों को साथ में शूट कर दूँ तो बैग भी मिल जाएगा और वीडियो भी फिर प्राब्लम सॉल भी है है अरे मैं हूं चोरो का बाप तेरी पातों में आ जाओंगा यही सोच रहा था ना तू इसलिए आगे भेजके मैं खुद पीछे आया अब समझा ना तू मेरी बात वह बाग में मैदा रख कर गया है ऐसा ही कुछ वोने वाला है मुझे पता था इसलिए वहां मैदा का बैग रखे इस बैग को वहां से ले आया बैए ओई तो जे मैं नहीं मारूंगा मेरे भाई के हाथ हो मरूंगा दाएपा कर दो कि बाटा नहीं मार उसे पाकट है भाई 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 डेरा मेरा मेरा मुख खुलआ ने की बहुत कोशिव की उन्होंने लेकिन मैं अबस्क्राइब ऑन्हों ने शूट कर दिया बाहुत दर्ध हो रहा जोंके बाद कर बाद कर भाई बाइब बसक्राइब बै, बै, बै बोल, बै, बै, बै कर दो कि बाट, रवाट कि वे सेहाइट इप झाल, कि अजड़ा कि अक टो कम कि अाल, तो आएा भाट अज़ाए झाल, वाट दो टो जो यूपा झाल, वाट न शीटरा है पिक अजड़ा झाल, किस तो आएा झाल, झाल! छुए बटतों पलोग को हो प्टुष अ आयो हाingo ्अ अ इत ढyuठी प्टू प्टू यफ इसको मार दिया तो क्या किंग बन जाएगा तो ए आजा तुझे भी मैं ही मारूंगा तुझे मैं मारूंग या तुझे पीछे मुड़कर तो देख वाएगा तुझे एधा तुझे ऋबख मैं दो ज्चेश वाएगा तुझे तूझे के तुझे प yard। हो हो । हो उन्हार शघ्ण। अब तो डे डेंट पर आ गया है चुप चाप से बैग दे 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 अबाई ओडिनरी बच्चा है कतम कर दे अबाई ओडिनरी नहीं एक्स्टराओडिनरी अबाई अभर को एंडे दे अबाई अबाई आपको जो तो मेरे छीटेची एपेक तुमें नहीं मिलेगा उढे वड़ रगर ऑड़ी हए उड़स लागा झ कनक गदाए पकाउी valeur जड़स को उड़ instrument झाल न्हागा हूए जड़स को उड़स को को जड़सSTEज है क्जोally की और हम footprint आन three हो मुझास करन दॉ़से भागा हुआ चल्दी, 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 समाल के चल्द, रोको रोको, वाड़ी रोको. चल्द, चल्द, यहां बात नहीं करेंगे, बगल में आजाओ, क्लब में, हाँ, समाजगा सर, क्लब में आओ, वहीं बात करते हैं, चल्दी, आजाना, आता हूँ, सार, आता हूँ, गाड़ी कुमाँ, क्या हूँ, बैग है क्या, अरे बोलना है क्या, हां देखा, मैंने एक लड़का, बाईक में बैग लेकर जाए, तो यह मुझे वुझे गिर्श्च तमझ रखा है क्या, उछ से इतना ओवर एक्स्पेक्टेशन मत रखा करो तुम लोग, बाग आजा, करो, यह जुम कर, बचाले कमर तोड़ती है अवे साल है रोज बखरेगी टंग का सूप दोबार पीते और मुझे उठा भी नहीं सकते क्या भाईया इतने मोटे भैंस के जैसे हो गए हो कैसे उठा पाए सुन भाई सुन तुने तुने कार नुम्बर देखा कार नुम्बर क्या है के जीरो त्री जीरो थिए एंजे ट्री त्री नाइन पॉर नाइन तू जाकर अस्पताल में इलाज का मैं जाकर बाई नहीं पर पता है की मिलेगा ही नहीं जाओ ठूंटे रहो देखो वो काशी किसी ना किसी अस्पताल में होगा उसे ढूंड कर ख़त्म कर दो जाओ एक बाई की एसफ़टर ये दाड़िं शेव करके नाग पर लगी चोड को साफ कर दीजिये ओके नाई चातका हाँ अ जैसे आपने बताया था सुपारेकेटर को को फिक्स कर के आया हूं इड्ट टाइम जगा फिक्स कर तो उसके बाद उसका कान हो सूपर भाई सूपर कमी ना कहीं का मरने दो मरने दो साले को मैं बहुत खुश हुआ पर वो है कौन कार्थिक कार्थिक उसके दोनों पैर तुड़वा कर उसकी आखों के सामने ही टीवी वालों को मैं पैसे देकर खुद लगवाऊंगा पिक्चर जान तेरे नाम नर सिम्हा कहो न प्यार है ऐसी पिक्चर देखकर वो रोएगा कि वह हो मैं पुलीस नहीं बन सका खाट पर पड़े पर सड़ेगा और सोचे का मैं मर जाओं ऐसा हश्र करूंगा उसको ऐसा हश्र करूंगा ओ छोड़ो भाई आपके आखे लाल क्यों है रात को भावी पूरा कोपरेट कर दिये गया अवे शादी के 20 साल के बाद भी मेरी बीबी मुझे कोपरेट नहीं कर र रोने से आख में आशू नहीं आता है और तु बच्चों की बात करता है क्या है बाई क्या है बाई के जीरो टू एम जे एट फोर डबल लेट तेरी गाड़ी है ना कि अपने फ्रेंड के बेटे को दे रख किया भाई क्या हुआ बोलो तो सही आज आज अडरस दे आडरस वह वह मेरी बेटी पर लाइन मारता है तो खुद इतना बद्दा दिखता है तो तेरी बेटी कितनी बद्दी दिखती होगी यार उसके दिन इतने ख़लाब थोडिये की वने तेरी बेटी पर लांन मरता होगा करना मेरी बेटी, मैरे बीवी के जैसी एकदम सुंदर है तेरी बीवी शुन रार है उस बैचारी का नसीब कि शहर्यकjek धनी अभा घर दिखा वार्निंग देनी है तु क्या आकाश मानी है या मौसम भी भागे जो वार्निंग देगा उसे लाव मेटर है ना पेमेंट देनी होगी तो दिखाऊंगा मेरे साथ मैं दिखाता हूँ देखो जादा मत बोलो औरना मार खाओगे दूसरा नाम लेक्वाले मेरी मर्जी कुछ भी लिखुआँ अपने आटो पी लिखाये तुम पर यह मेरे दोस्त का नाम है तो रिक्षा के लिक्वाएगा यह नाम मेरे बाप का है इसे इनको क्या पूछो इनको फोटो लगा नहीं तो लोगों के साथ दोस्ती वाला फोटो लगा पुशार लगा इतने महाल लोग है उन सब की फोटो लगा सिनेमा के बड़े बड़े स्टार हैं उन सब की फोटो लगा यह सब चोड़के तुम मेरे दोस्त का नाम रिक्षा के पीछे लिखवा के गुम्राइग तुझे छोड़ू का नहीं पाप जगड़ा करता है और बेटा आकर सुला करता है मेरी हाय तुम लोगों को लगे कि चोड़ मुझे चोड़ मुझे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं मैं तुझे श्राब देता हूं तो कभी खुश नहीं रहेगा चलिए अलो सर आप कौन है सर आटो आले भाईया आटो ले करें आओ क्यों ऐसे लोगों को पीने देते हो देखो क्या-क्या ड्रामा कर दिया इन्होंने रोड पर हंगामा कर रहे हैं तुझे सवारी नहीं मिलेगी तुझे घर तक छोड़ने के लिए तैंक्स प्रदर क्या पापा क्या आथ देख रही हो तुम अब क्यों इतना पीते हैं लड़के वालों ने देखा तो उनको भी पिला दूंगा पापा तुम्हारे पापा तु कभी किसी को पीने नहीं देते थे लड़ाई के बाद जॉधा पीने लगे हैं मेरी बद नसीभी है चला इधर कार्तिक थैंक्स कोई बात नहीं अब मैं तुम्हारे लिए कॉफी लेकर आती हूं मुझे पता है तो कार्तिक ही है आज के जवाने में लड़के के शादी रुख जाए तो लोग हजारों बातें करते हैं दो जवान बेटियां घर में हो तो लोग उल्टी सेधी बातें करते हैं उनको लगता है कि मुझे कुछ पता ही ने चलता लेकिन मुझे सब पता है क्यूंकि मेरी बेटी पैट से है उस लड़के ने चार महिने की पहचाण में अपने यार का तो दिखा दे लेकिन तुम मेरी बेटी से पांच साल से प्यार करते हो लेकिन कभी भी उससे बुरी नजर से नहीं देखा मैं जानता हूँ कि तुम कभी ऐसा सोच भी नहीं सकते क्योंकि तुम्हारी रगों में मेरे मेरे दोस्त तुम्हारे बाप का खून है अंकर सब ठीक हो जाएगा कार्तिक बेटी के शादी के बाद घरवाले लड़के को पहले जमाई बोलते हैं और फिर बेटा लेकिन तुम मेरे घर के बेटे पहले हो जमाई बाद में पापा हमेशा बूलते हैं कि मुझसे ज्यादा उन्होंने तुम्हें गूद में खिलाया है मैं आज तक सोसता था कि मैं सिर्फ तुम्हारे ही दिल में हूँ तुम्हारे घरवालों के दिल में भी हूँ यह आज पता चला मैं तुमसे जरूर शादी करूगा यह दस लाग रुपए मेरे लिए कुछ भी नहीं मैं इंतजाम कर लूँगा मेरे फोन में सौका डलवाओ गिना प्लीज नहीं रम्या शादी के लिए पैसे का इंतजाम कहां से करूँगा शादी के लिए दस लाग नौकरी के लिए 25 लाग कहां से लूँगा इतना सोच मत भाई उपर वाला देर तो करता है लेकिन जब देता है तो छपड़ फाल के देता है कर देता है कि भारो इसे कौन है भाई तू निर्मला अंटी के पती को सब पता चल गया वो ही है क्या तू पंदी को चेक्स के शड बहुत पसंद है तो भागे लक्ष्मी का पती है क्या नहीं है कि अ सुद्राएब現在 को भाई वहाया नहीं है कि अ बहुराएब ध्या का सुद्राएब नहीं है 5 पहेज़ पुद्राएब यहाँ कि अ कि अ कि अरे कौन हो तुम लोग हाँ एक बार कृष्णा लेयाउट की सुजाता का नया अलफला चाल हुआ था उसके पती को पता चल गया क्या उसी ने भेजाए क्या तुम्हें है कौन से अब हो सुजाता बाई पोर्थ क्रोस सुजाता है या फिफ्ट क्रोस सुजाता है फिफ्ट क्रोस जाता मेरी बीवी में अगर वह तुम तुम दस होकर भी एक को पीट नहीं पाए तो बड़ा मर्द है चू मुझे चू मर्द है तू अगर यह मर्द होता तो सबसे पहले आकर लड़ता दस लोगों को आगे बेज कर सबसे पीछे नहीं खड़ा रहता वह बंद रख अब पेट कर पूछना चाहिए या पैर पकड़ कर पूछू बैट कर बात करें क्या ओके मेरा एक बैग है तेरे पास वो मुझे दे दो तीन लाक मैं तुम्हें दूँगा समझ गए टीन लाक वह पीछे वाली गली में रहता है भाई वहाँ तक आटों में जाने के बीस रुपे लगते तीन लाक यो देखेए आप जो बोल रहे हैं फांच लाक दो देंगों किया दस लाग-पट्र लाक वाइनल फाइनल फाइस लाक आपने 25 लाक डिसाइट किया थाना इसल अगर उसे मारा होता तो तेरे 25 लाग बच गए उते के देंके बच्चे है अबे तेरी तो चुप पच्चीस लाग मतलब बैग में क्या हो सकता है जो भी हो हमें क्या अगवान दे रहे हैं ले फुलिस पनने के बाद ये किस पी सॉन कर लेंगे ठीक है फाइनल मैं 25 लाग दोंगा 26 लाग फाइनल दोगे 26 लाग है बैग किसके पास है उसे देने का 25 लाग दे रहा हूं तो तुझे 26 क्यों चाहिए तो सिर्फ इसे पीटते मुझे क्यों इस्तना पीटा तुम्हारी मार से मेरा बदलनाल हो गया है गले में भी चूट लगी पैसे दूँगा ओकै चलता हूं चलाओ आव मैं आपका बहुत बहुत अभारी हूं मेरी सारी घलतियों को अंदेखा करके आप मेरी इस तरह मदद कर रहे हैं हैं इस नालाएक को खाकी नहीं पहने दूंगा मैंने सोचा था लेटीन अब मैं ही आ जाने में इसे खाकी पहना तुझे देख लूगा उस बैग में ऐसा क्या था तुझे लेने इस पहले देखना तुछ यह था पापा अले कितना जीब लग रहा है यहाँ डॉक्तर पूला यह सब कुछ घूम रहा है सुपर एरो की तरह घूम रहा हूं मैं सुपर डिलक्स बस में ड्राइबर सीट पर बैट के आया हूँ ऐसा लगता है अब आप यह हूँ थी तुझे पता है ना तेरी मा जब भी तीवी देखती है तो दुनिया भूल जाती है काने में क्या है पता ने आज मेरा सर बहुत दुख रहा है तुम ही कुछ बना दो ना जब देखो तब नाटा करते रहती है कुछ भी बोलो तो सर पकड़कर बैढ़ जाती है अब मूटे मैं भी तो तुझे जहिल रही हूँ पूरी जिन्दगी खराब हो गई है आटा गुचते समय आटा खतम हो गया तो तेरे पापा ने क्या किया जानता है अरे आटा कहा है सुनिए पलंकी नीचे है जाकर ले लिजे होरर फिल्म देखकर बहुत हिम्मत आ गई है क्या तुझे मेरा दिमाग खराब हुआ न तो कुछ नहीं देखूंगा आटे की तरह तुझे गुमत डालूंगा फिर रोटी बनाकर खा जाओंगा पलंकी नीचे छोटे-छोटे पैकेट पड़े हुए थे उसे ले जाकर उसने आटे में मिला दिया रोटी के साथ अगर सब्सी होती तो कितना अच्छा होता ना अब जादा मत बोल नहीं तो रोटी मुह में ठूस ठूस के मार डालूगा ऐसा लगता है जैसे तरे बाप ने तुझे राजभोग खिला कर बढ़ा किया है सुनिए मेरे माइके में आचार भी होता और चिकन भी जूट बोलती है दावत है बोला था अरे दावत मैं बुलाया और एक पीस चिकन का भी नहीं खिलाया बात करती है हां तो डावत पे बुलाया था बरतंद होने के टाइम पर आओगे तो और क्या मिलेगा जमाही के आने का वेट करना चाहिए था नहीं लेकिन तेरे यहां जब जमाही आता है तो सब सर पकड़ कर बैढ़ जाते हैं और सोचने लगते हैं कि जमाही आया है अब उसे क्या खि होगी तो मुसिपाल्टी वाले पगार भी दिया करेंगे एक इक इच्छा पूरी कर दो मेरे मूं मै लाकर गंगा जल डाल दो बाई गंगा जल डाल दो मेरे मूं में करम जली को तो कूट कूट कर मार देना चाहे यहाई कोई मुझे बचालो का खातिक कातिक एक मिनट शुन यार गिरी उस बैग में कुछ है शायद क्या है शायद ड्रग्स है उसमें ड्रग्स वो सब छोड़ उसका फोन आया था भाई उसने बोला 26 लाग तैयार है भाई उसमें ड्रग्स हो या कुछ भी हो 10 लाग देने से तेरा प्यार बच जाएगा और बाकी 16 लाग देकर हाथ पैर पकड़ने से तेरी पोस्टिंग भी मिल जाए है क्या हुआ उन्हें सर उनका पेट साप करके उनके स्टूल का सेंपल टेस्ट करने के लिए भेज दिया है रिपोर्ट तो कल तक आ जाएगी लेकिन वो दो तीन दिन तक निन में रहेंगे हां सही का सर आपके पापा क्या-क्या बोल रहे थे जमाई को छोड़कर गाउं मे अब सो का नोट दिया और क्या करता सो के लाइक थी तो सो रुपे दे यह दोनों यहां ऐसे लड़ रहे हैं तो वहां मेरे माबाब का कर रहे होंगे आथी के ठीक है चलो चलो बक्वास मत करो जाने दो मुझे मुझे बहुत काम है हाँ हाँ मैडम कल एक चुले से जक्मियों कर एक आदमी अडमिट हुआ था उसका रूम नंबर क्या है रूम नंबर टेन हां ओके आप कौन हम उसके दोस्त है अगर वो दिखा तो उसे मार डालेंगे पपू थैंक गॉड सब ठीक हो गया भाई चलना उसके पास जाकर पैसे हैं लेकर आते हैं प्लीज यार चलना ही है हाँ भाई चल ठीक चल्ड़ कर अधिक अधिक अधिश्य कॉल मेरा दिबाग खराब कर रहा है बेटा है बेरी ये की इच्छा है बेटा मैं अपने मरेवे ससुर की समाधी पर जाकर ये करना चाहता हूं तु चलेगा बेटा हाँ हाँ चलो अलो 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 तेरे बाप की समाधी बहुत दिनों से सुखी पड़ी है उस पर छिड़काओ करके आता हूं पोन भी साथ लेकर जा रहा हूं चल बेटा तु यही रह ना चल बेटा तु चिंता मत कर बेटा तेरे पाप आने बच्पन में दूच समझकर फिनाईल पिलिया था तब भी कुछ नहीं हुआ कोलगेट समझकर ब्लीचिंग पाउडर खा लिया था वो मोटी चमड़ी है उसे कुछ नहीं होगा वो सब छोड़ो नानी बैक कहा है नानी तू उस बैक को फेंगना चाहता है ना इसलिए मैंने उसे फेंग दिया बेग दिया क्यों फेंग दिया एसान चुकाने के लिए बेटा और दो महिने रुकोगी तो मिट्टी का हैसान चुका दोगी अरे कौन है तीन दीन बचे हैं पैसे दे दो तो बैग मिलेगा अपने जुबान का पक्का हूं हां टाइम पर पैसे लाकर दे दूँगा जाहिए अभी जाहिए चुक गया तो जानता है ना निकल यहां से नहीं तो कॉंसेलर एरिया की सफाई करने की बजाए लोगों को ब् मैं वीडियो बना रहा हूं जाओ यहां से यहां तो इतनी परिशान क्यों देख रही है अब क्या बताओ मैं मेरे पती की घरवालों ने कहा कि वो कलेक्टर है अरे यार वो टैक्स कलेक्टर नहीं बलकि बसका टिकेट कंडेक्टर है मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ग देख वहां पता नहीं यार कहां कहां हात मारना पड़ेगा लेख लेखे लिए अगरी घरी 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 बैक मिल किया मेरा तो सिकों से गुजारा हो जाएगा पर तेरा तो दूद के पैकेट्स, खाली बॉटल फिर जाके सिक्या आएंगे उससे से गुजारा करना यह दें six Nash कर रहे हैं हम यहां क्या कर रहे है वो लोग सैटलाइट से देखते हैं दो मेरा तो ठीक है कोई बात नहीं मत तेरे सién्ट Москвा नहीं पर देरे साथ ऐसा क्यों चली हां सलेधा़ था रर double वो कहा होता है तुमुझे मिलिटरी होटल लेकर जा रहा है ना होटल जाएंगे काना खाएंगे उसके बाद दारूपी एंगे हां ब्लेड नहीं यह क्या मैंने कहा था ब्लड नहीं लेकिन ब्लड फ्राई मिल गया ब्लड बैंक वाले अब यह तो पुलिस लेकिया अगया आए इस अब इस उस बैक के बदले यह लोग 26 रुपे ले रहे हैं इसका मतलब उस बैक में क्या होगा सर आपकी शकल तूद बेचने वाले जैसी लग रहे हैं तो कोई बात नहीं अब आपका फाइदा करातां सर इन गधों को पकड़कर आपका प्रमोशन हो जाएगा टीएस पी बनकर मिलिटरी करना कार्किल चले जाना सर वापस मत आना इनको छोड़ना मत सर आज के जमाने में लोग चोटा मोबाइल लेकर चलते हैं आप यहीड जैसा मोबाइल लेकर क अब इस लाख लेकर तू पुलिस बन जा मैंने एक नेकलेस का ओर्डर किया है उसके लिए पैसे नहीं है जल्दी जा और पैसे लेकर आ पैसे लेकर आ जल्दी जाव कर पाला के अज़ाए पूलीस की नौक में इसे याद आया है उस दिन मीडिया में तू हींदेख एans तीन दिन तक चाहता ना, तीन दिन तक टीवी पर तेरी चरचा हो रही थी ना, क्या करूं सार, है भी टी आर्पी है, अच्छा, एए, कच्रा खाने वाले गधे आउकाद देखी अपनी तुने, तू मेरी कंपनेड करेगा, बिस्किट खाने वाले को ति ही कंपनेड करेगा, बेटा जरा इधर आना तू इधर आ बेकालू होई मुझ क्या देख रहा है इधर आ है क्या है तेरे पापा घर पे अंदर ही है जा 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 पुलिस है यार पुलिस पुलिस चल दिया तेरे बेटे का नंबर कौन सा है उसके पास कोई नंबर नहीं है डॉक्टर ने दो जुलाई का डेट दिया है उस दिन तुमाना मैं तुझे बताऊंगा कि उसका नंबर क्या है उसने किसका फोन लिया अब बेटा बेकार बेटा अब बाई रोड पर सब हमें चोर की नजर से देख रहे हैं छुप कर जो करना था कर दिया अब डर लग रहा है इसे चुप रहे भाई बाद में मैं ही चोर में बोल दिया तो पुलिस की नौकरी भी चले जाएगी फिर मैं क्या करूंगा रम्या तूरुक मैं आता हूं यह बीच में ही छोड़के जा रहा है एक कार्टेक मेरी बात तो सुन एक मिनिट रम्या छोड़ो मेरा है मुझ पर विश को नो तुम रोग यहां का पेशन का है एए एए जल रहे एए रुक एए एए बाजोई पकलो पकलो उसे एए दूज़ जाद्या एए कौन है बाई हलो तेरे बाप को किड्नेप किया है क्या किड्नेप तेरा दिमाग तो ठीक है न करोड़ पती को किड्नेप करते है और तुने भिखारी को किड्नेप कर लिया है अगर तुझे तेरा बाप वापस चाहिए तो मा कसम नहीं चाहिए क्वाटर दिखाते तो वैसे से आजाता मेरा बाप किड्नेप करके तुमने अपनी मेहनत खराब कर ली मैं सीरियसली बोल रहा हूं मैं भी सीरियसली बोल रहा हूं देखो मुर्डर वर्डर मत करना एक्सिडेंट की तरह हाथ पैर तोड़कर छोड़ देना इंशुरेंस क्लेम करके दोनों 50-50 कर लेंगे ठ चलो पैसा बनाएंगे बोलता हूं तो कोई मदद ही नहीं करता है कार्तिक ए कार्तिक अरे तूई यह भाई कमाल है भाई कैसे किया भाई अभी तू यहां से गया और अभी इस तरफ से आ गया मैं ही धमकी देने जा रहा हूं तो मुझे ही कोई धमकी दे रहा है कि तेरे बा जिक आपनके चैप सबस्क्राइब करें करो तुम्य काम करो शॉस्पिटल जाकर माँ बाबा को देख लो त्वह थोड़ा काम रहों हो खत्म करके आता हूं कि भाइव तो आज मेरी किस्मती खराब है लगता है थोड़ा जल्दी चलाओ ना भाई कहां मतलब मैं अपनी एक बात पर ट्टी कर रहता हूं समझे कहां है सर अबाइन लाइन पर मिलने ही आ रहाण हूं बैक चाहिए की नहीं चाहिए पैसे त्यार है ना पांछा के हैं या हजार के नोट है यहां मार्केट में तुम सवा के नोट की गट्टि मगवा लो खुआ हलो खुआ है और वहाई वो रंगा हमारे साथ डेबल गेम कर रहा है उसने आपको गल्ट नमबर दे कर 25 प्चीस लाख रुपे में डील कर लिया भाई उसने 25 लाख में बात की है ना तो तू 35 तीस लाख में बात कर मैं अभी आता हूँ है आलो आपके डबल गेम के बारे में दीना भाई को पता चल गया है अब है अब है मां का दूद्ध पीने वाले बेटे हैं थीक से सुन ले लेकिन मैं तेरा डेथ नंबर सही दूंगा अगलें दस मिनिट में तेरा कम तमांग कर दो बैक किसी भी हालत में चाहिए जाओ ढूने उसे हुआ हुआ ओ छोड़ो न है किया सफर है है नहीं है कर कर दो तूर चुछ गुटने मेरे पीछे परे जलती हो कहां है तू अभी हालो हाँ अब हाई हाई ठीक है वह हो है यह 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 कि अ कार्थिक वो लोग पाच्छाले अपाई रच्छाई यह यप यद यद कि लुञार बेछास — कि और गथरी शो स attended TM락 आपलेशने से अे भी प्यटाई मेंुटेशने से अे भालेक खेल कि अे घग गाल मखला उ ब अेन से भी जगार वब्योंग कि अब दो हो यह अब कि अब दो यह OW अब बड़ अब अब झाने कैट। प्योप क्यरा कि एकी कि में जड़ीड के जाए। जिरीश कि अ». क्या है. हुआ हुआ है पुलिस के ट्रेनिंग लेकर इंस्पेक्टर बनने वाला कार्तिक ड्रॉग माफिया में फसकर एक ही दिन में उसने बारा कतल किये हैं और कतल करके वो भाग चुका है और ड्रॉग्स लेकर उसके माबाप बीमार होने की वज़े से हॉस्पिटल में उनका ट्रीक्मेंट चर रह यहां है कि कर्तिक की गलफ्रेंड रम्या भी इन सब में शामिल है करके यहीं कार्तिक कि सिर्फ यही खून नहीं बैंगलोर के खून मैसूर के इंसप्वेक्टर का कून सारे कुन के केस तेरे उपर डाल दी है भाई अब क्या करेंगे इससे कैसे बचेंगे पुलिस तुझे हर जगह ढूंड रही है भाई मैं पुलिस में हूँ इसलिए मेरा घर सच नहीं किया नहीं तो हलो तेरा बाप मेरे कब्जे में है अगर वो चाहिए तो मुझे वो बैग ला कर दो कहां हुँँँँट नहीं तो हुँँटो में निम्सू पर आप। अजय तो कुझे हर जय औने तो कियता अचास है यड़य तुम किया जा सच नहीं किया नहीं किया या किय खर दूत रही हो ड्हुआ हुआ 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 प्रु लिए आ दिन दोगो और अब बिजानां तो यही गगो ना मैं आया ते दिल की सुनने मेरे पापा जब तक नहीं मिल जाते ये बैग मैं नहीं दूगा भरोसा नहीं है ये बैग यहीं रहने दो जा भी मैं ले लेता हूँ और सुन तेरे पापा मिनर्वा में है उन्हें लेया मैं यहीं पर हूँ तक तक मैं यहीं डांस करा हूँ लाम मेरा तेरी नीद उड़ा दे अरे आशिक तुम मेरा कह दे मुझसे कोई जो पंगाले मुझसे कर दू मेखा तुमारे बंजा मीरी दिल का शहजादा दिल की तू सुन्दे मैं स्टाइल का सुल्तान हूँ मुसे हो जा दुरू बरू मुण्या मैं स्टाइल काि तू सुभी किल जो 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 सुshe किल जो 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 ऑट किंगह झनक, किल य्था एबचे तू सुन्दों दूर राटान ह। अबीबी, हबी, हबी उल्लु मामा सो अबीबी, हबीबी, हबीबी तगम पपागम आज़ा मज़ मनीफ मदाई तरी चास्ति भाव अब तू मत खा रे कदमों के नीचे मेरे जहां रे तॉप, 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 तॉप स्टायल का कि तू तू आ नो जानू तू होगी सब की जानू पर मैं तो यही कामू ना मैं आया तिर दिल की सुनने कहां है भाई? अगया अगया तुक कर रिंद की तुक कर रिंद कर रिंद की क्या कार्थिक क्या है ये सब अगर काशी ने बैग नहीं लिया तो लूट कशी दोखा दे दिया ना मैंने दोखा राम के साथ नहीं किया ते रें आट के साथ किया है तु मेरे साथ है मैं एक बार डिसाइट कर लू तो वो भगवान भी तुझे बचाने है तो भी मैं तुझे नहीं छोड़ूगा समझा बैक कहा है कौन सा बैक बिटे स्कूल का बैक या वैलिटी बैक मुझे जब तक बैक नहीं मिलता तू तब तक सेफ है तू जब तक मेरी नजर के सामने नहीं है तब तक तू सेफ है मैं पैदाईशी चोड हूँ मैं बुलिस बनने के लिए पैदा हुआ हूँ बैक चाहिए तो आजा आता हूँ समझा है बैक ही नहीं है और तू बैक के बारे में बात कर रहा है भाई मुझे टेंशन होरी है धिरी के टेंशन में बिलDING द्य है है एसली कि पहले उस गंजेह टीना को पकड़ना ए फिर उस काशी को पकरना है साह्साहत उस counselor की problem प्रोब्लम को भी solve करके बैग 23 होदि लेकिन peg कहां है कब यहां है अग हम पुलीस वालों को फिल्ड में उतारा तो वर्काओट नहीं हुआ चोरों کو फिल्ड में उतारा तो भी नहीं हुआ मामा ही फिल्ड में उत्रा work-out हो गया जब तक मैं फिल्ड में नहीं दा तो तक दूसरों का राज स्वा ती अवा मेरी हवा मुझसरी बर्दास नहीं हो रही है तो दूसरे के से बर्दास करेंगे कार्तिक आप क्या करेंगी भाय ही तुझे बुला रहे हैं कि वहां अपना फोन अन करके जा रहा हूं तू सब सुनना अगर तुझे कोई गड़बर लगे तो तुरंग पुलिस और मीडिया को बुला लेना है ओके हाँ वाई धियान से फोन अन किया हां सुना ही दे रहा है यहां क्या कर रहा है वह मैं अपने दोस्ते मिलने आया था रिपल अक्स फिल्म में हर स्टाइल देखने आया था बोलेगा तो मान जम क्या कैसा साइटम दाज यह बात नहीं करेंगा क्या भाई ने आज मौन ब्रत रखा हुआ है मौन ब्रत वो क्यों इनकी मा को उनकी मा की आद आ गई तो वह उपर चली गई उसी पश्चा ताप में मौन ब्रत रखा इनोंने आज कोई परिशानी है क्या तुमको मौन ब्रत रखकर यह वहां गया थे बाई की जुबान चोड़कर बाकी सब वर्किंग कंडिशन में हैं समझें आ मूसली वो बिस्तर पर लेटेगा तो यह बिस्तर के नीचे लेटकर सांड इफिक्ट लेगा सिर्फ दो दिन बचे हैं पैसे दे दे फिर बैग दूंगा नहीं तो यह बैग तुम्हें जिन्दगी भर नहीं मिलेगा तुम दोनों एक जैसे दिखते हो पर अलग अलग हो यह आमें पता चल गया है बैग का मुझे बता दे में तुझे छोड़ाएएएएँ एँ को पैसे दे तो –ारफ भैंड कैसित है हां हैं सच्मे ब्रोसा नहीं हुता ऑ़ देखो कांसरर वह भैंडक कैसे लाओ बैग दूंगा पैसे देने से बैक देगा ओए यह कहां से बिचौली आ गया है अरे आप इन्हें नहीं जानते हो भाई अरे जब यह लोग घर से निकलते हैं तो सफेद कमीश पहन कर चलते हैं शाम को जब वो घर लोटते हैं तो देखते हैं पूरी के पूरी कमीश लाल हो जाती है भाई तो हमारे बौस के बाल तो लंबे नहीं है ना जहां लंबा मिलेगा वही से पख़़ते मारेगा पर अ कर दिंद ने कर दो क्या करें हो इसको करो इसको भी अर्ष करो हमारी हिंबत कैसे हुई मेरी बहु को छूने की डॉंट टैच माइब वार्यू आई सेट हूर यू कि अपके पास क्या है आप आरे वारंट लाए हैं क्या है अगर मेरी बहु को हाथ लगाया न तो चपल से चहरा लाल कर दूँ है और थोब्ला जो है न फिश्ट केयों कर अंकर इंदी में मारों नसर चलते हैं अभी तो बहुत इंग्लिश जाड़ रहेते हैं ले चलो इसे अब बोल रमया वो कांशलर के टिंबर लेंड जा रहा है उसके साथ वह गांजा गैंग दिना भी जा रहा है मुझे अगर गड़ लगी तो मैं पुलिस और मेडिया को लेकर वहां आउंगा चलो हम भी टिंबर लेंड चलते हैं चलो आँ चलो अब भाई अच्छा माल मिला है डालो तो है कौन सा माल है ठीक से बताना नहीं तो यह माल समझ करो मममम बना दिया तो हमारी बाचा में माल का यही मतलब होता है जल्दी बोल भे भाई बड़ी कड़क पाटी है दिखने में किलर जैसा लगता है यह तो बहुत ही प्योकूप है डाबर्मेन को जंगली शेर बहुत है जोड़ दिया तो अज आब जमल शिलंका संग करा के पास चला जाएगा पाकिस्तान के अफ्रिदी के पास औस्ट्रेलिया के क्लार्प के पास न्यूज़िलेंड के मैक्लेंड के पास चला जाएगा वह कोई भी ओ मैं अभी टिंबरलेंड जा रहा हूं तो उसे भ भाई खिरिदी भाई आया है वह देदो बैक्टे पैसे कौन देगा तिरा बाब देगा के वह बैक मेरा है पहले इसके पास थाप तेरे पास है चुप चाप से देगा यह से हमने पैसे लेने होते हैं उसे मान लेकर रख लेते हैं अब रिजर्व बैंक माले आकर बोले कि सुन लो वो बैग मेरा है दे दो क्या बैग बैग लगा रखा है पहले रेल्वे स्टेशन में खुली का काम करता था क्या तो जे सीधी सी बाद भी समझ में नहीं आती है कान बड़े हो गया पर तेरे बुद्धी बड़ी नहीं हुई हाती जैसे कान देखकर हम तुमसे धर जा वो अगर खिछडी बोलता है तो तुम मसला खिछडी मिला कर बोलता है क्या है ट्राफिक पुलिस एक बार हाथ दिखा है तो सारी गाड़िया नहीं रुकती क्या वो पुलिस सबके पर जाकर रुको रुको थोड़ी नहीं बोलता है वैसे ही हमारे भाई थोड़ा बोलते है पर वजंदार बोलते हैं भाई एक मिनिट मैं बात करता हूँ तुम लोग भाई को ठीक से जानते नहीं हो इनका दिवाग सनग गया तो तुझे खत्म कर देंगे वो तो मौन ब्रेथ है इसलिए चुब बैठे हैं भाई पैशा दो और भैग लो नुसे पानी थोड़ा ही आता है वैसे ही भाई कितना भी बोलें उनका मतलब इतना ही होता है पैसे दो तभी हम भैग देंगे इन लोगों को बता नहीं पड़ेगा कि हम कौन है हम भी कौन है तुझे बताते हैं पटन बोलता है वाई इस साले के मुँव में गोली मार देता हूं तो यह चोड़ दो बागला हो यार बागला हो तो यह न अब तो मुझे छोड़ दो यह चोड़ देता हूं बाग कहा है वो बैग है मुझे वो मुझे जो चाहिए वो बैग है होई मारो साले को मुझे नहीं है जीप में पैसे देखर माल ले लूँ है या बोला रहे मिर्ची की तरह तीखापान अर तुझ जैसे लोगों करना दोनों बाते मुझे नहीं जम थी पेलेट कर उसके बाद पैसे की बात कर यह तो मेरा हिमाल है दादा बहुत साप आगे मुझे बचाने बैग ले करकर एज उखार लो गुरु दादा आगे आगे यह तो मेरी बात लगाने परपला है यह सुनो शुनो शुनो भाई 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 फ्लीज फ्लीज इदर लाओ इसे इसे चोड़ो यार उस बैचारे ने कोई गल्ती निकी है उसे चोड़ो अरे मेरी गल्ती की सदा उसे मत पर उसे चोड़ो तुझा जा यहांसे जा नेक्यू बास गूरु दादा की जय है इसको पकड़के रखे उसका बास यही है मारो इसको चोड़ो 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 यह दुनिया तो कट पुतली है जिसकी डोर तो शूजी के हाथों में है और इस सुन्दर दुनिया का तु एक शिकार है और इसकी डोर जब तक एक देखती है काल शनी का होता है तुझे दो आप्शन देता हूं बैक चाहिए या जान बैक चाहिए तो जान ले लूँगा जान चाहिए तो जिन्दा छोड़ोंगा अकेला आया है तू ऐसे चोड़ देंगे तुझे अगर अकेले आया है तो वाकिंग करने नहीं आया है शिकार पर आया है शिकार करने शिकार तू करेगा कि मैं करता हूं देखते हैं हुआ हुआ है कर दो कर दो कर दो ूtt कर दो कर दो कर दो हू Señor कि फूल बलाद पुक पुैए जय है jag है जय है… जय हो नह है हैं जय है कि तेरी नजर में जब तक नहीं आऊंगा मैं सेफ हो कहा था ना तुने तुझे जीना होगा मर नहीं सकता तुझ देख क्या रहे हो लगाओ टेप लगाओ जल्दी फारिंग भी हो गई है टेप लगाओ हां लगाओ कि मेरे मरने के बाद मुझे याद करने वाला कोई नहीं है पर तू मुझे भूलेगा नहीं कि इतने समय से चल रहे ड्रग माफिया रैकेट को पुलीस को पकड़वा कर कार्टिक ने खुद को निर्दो साबित कर दिया है कार्टिक के इस साहस के लिए उसे सम्मानी भी किया गया है और साथ में कार्टिक के प्रमोशन के लिए भी सिपारिश की गई है इसके साथ साथ कार्टिक का वैवाहिक जीवन भी शुरू हो गया है हमने कुछ नहीं मांगा यह हमारे गलती नहीं है पर उसने कुछ नहीं दिया यह उसके गलती है मेरा ससूर लोफर था पर तेरा ससूर तो थार्ड क्लास लोफर है अरे चुक हो जा रहे है अरे तो मिलों नहीं जानती हो यह बहुत ही आदमी है पास सो रुपयों के लिए यह तीन दिन तक लाइन में खड़ा रहे सकता है तुम गेंग तो तुम मरे नहीं कोई मेरा कुछ नहीं बिगार सकता मुझे सच और जूट की अच्छी पहचान है लेकिन एक बात है तू पैदा ही पुलिस बनने के लिए हुआ है ये बात मैं मान गया हूँ मैं भी मानता हूँ तू पैदाईशी चोर है लेकिन सुन एक ना एक दिन तुझे जरूर पकड़ूँगा ट्राइ कर ले